स्वागत है आपका मेरे चैनल में। मेरा नाम है पूनम। कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो आज का जो वीडियो है बहुत ही यूज़फुल होने वाला है। और देखिए इस तरीके के जो कोट के कवर होते हैं ना, मोस्टली इस तरीके से देखिए फट जाते हैं या फिर इनकी चेन ख़राब हो जाती है। और जब हम इन्हें लेने जाते हैं मार्केट में तो ये काफ़ी कॉस्टली मिलते हैं, क्योंकि जब भी हम कोट वगैरह लेते हैं तो ये उसके साथ में आते हैं। अगर अलग से लेने जाए ना तो ये काफ़ी कॉस्टली हो जाते हैं। तो चलिए आज फिर इसी को बनाते हैं और मैं बनाऊंगी इसे सिंपली एक पर्दे के कपड़े से। तो पर्दे का कपड़ा आपको पता ही है कितना मजबूत होता है, है ना। तो चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर देखिए अड़तीस इंच की नाप ली है मैंने लेंथ की। तो मेरे पास जो अभी कोट का कवर था ना, मैंने इसको नाप लिया है और इससे मैंने एक एक इंच एक्स्ट्रा कपड़ा ले लिया है। तो अगर आपके पास भी कोई पुराना है कवर, उसकी नाप ले लीजिए, अदरवाइज़ ये देखिए मैंने नापा है यहाँ पर, बिल्कुल अच्छे से इसमें कोट आ जाएगा। तो अड़तीस इंच की इसमें लेंथ है, इसको मैंने छोटा सा कट लगाकर खींच के इसको पूरा स्ट्रेट कट कर दिया है। अब मैंने इसको फोल्ड किया है और देखिए यहाँ पर ना साढ़े तेईस के आसपास है। इस तरीके से जो पूरा पर्दा होता है वही उसकी चौड़ाई अच्छे से यूज़ में आ गई है। अब यहाँ पर देखिए मैंने डबल किया है, उसके बाद मैंने एक और फोल्ड इसको दे दिया है और दो इंच का नाप ऊपर की साइड से लगा के यहाँ पर मैं हल्की सी गोलाई दे दूंगी इस तरीके से। तो सेम ऐसे ही हमें इस साइड भी करना है और जो नीचे वाला साइड है ना वहाँ पे भी करना है। और गोलाई मैंने दी है जो ओपन वाला साइड है ना उस साइड में, फोल्ड साइड अभी इस साइड है मेरे पास में, ठीक है। तो इस तरीके से मैंने दोनों साइड में दो दो इंच की गोलाई ऐसे कर दी है। अब देखिए मैंने इसको ओपन किया है और यहाँ से जो पर्दा फोल्ड था ना इस तरीके से इसको मैं कट करके अलग कर दूंगी। तो यहाँ पर अब दो पीस रेडी हो गए हैं इस तरीके से, ठीक है। अब देखिए जो ये वाला पार्ट है ना, जो पूरा वाला पार्ट है, इसको मैं फोल्ड करके इसके दो पीस कर लूँगी। अब यहाँ पर देखिए हमारे पास ना तीन पीस हो गए हैं टोटल, एक बड़ा वाला और दो मैंने आगे के काट दिए हैं वो। अब यहाँ पर देखिए मैं इस तरीके से एक ना पट्टी तैयार कर लूँगी। ये देखिए नाप जो मैंने दिखाया था इस नाप से मैं यहाँ पर पट्टी काट लूँगी और इसको भी मैं ऐसे करके दो कर दूँगी इसकी, ठीक है। अब ये जो पट्टी है ना ये हमारे बहुत काम में आएगी। आप इसे थोड़ा सा ऐसे ऊपर से ना मैंने इस तरीके से इसे फोल्ड करके एक सिलाई लगा दी है सिंपली बस, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए ये जो पीस है बैक वाला जो बड़ा पीस है ना पूरा, इसको इस तरीके से हमें ऊपर से फोल्ड करना है। जो ऊपर वाला साइड है अभी एक ही साइड से करना है, ठीक है। अब ये देखिए जो हमने दो पीस काटे थे ना आगे वाले, वो मैंने लिया है यहाँ पर चार से पाँच इंच, हमें इस तरीके से ऊपर से फोल्ड कर देना है। ये देखिए तो मैंने यहाँ पर दोनों पीसेस को मैंने फोल्ड कर लिया है और जो पट्टी हमने काटी थी ना इस तरीके से हमें इसमें अटैच कर देना है। तो यहाँ पर इसे दोनों तरफ से सिलाई लगा के बीच में इसके पट्टी हमें लगा देनी है। अब ये हमारा काम आएगा जब हम जिप लगाएंगे ना इसमें आगे वाले पार्ट में, तो इससे हमें काफ़ी हेल्प मिलेगी।
तो देखिए इस तरीके से मैंने यहाँ पर पट्टी अटैच कर दी है। अब यहाँ पर मैंने बड़ी सी ज़िप ली है इस तरीके से, तो ये काफ़ी बड़ी है जिसे मैंने बाद में कट भी किया है। ये देखिए ये 41 इंच की है, लेकिन इसे काटना पड़ा क्योंकि जो हमारी लेंथ है वो 38 थी और उसके बाद भी हमने ऊपर नीचे से दो-दो इंच उसे बंद कर दिया है। तो जितना ओपन एरिया है उतने ही इसमें पार्ट में ना इस तरीके से हमें ज़िप को सिल लेना है, जो आगे वाले दो पार्ट हैं जहाँ पर हमने उन पट्टियों को जोड़ा है इस तरीके से। ठीक है, एक साइड से जोड़ा है, फिर उसमें टॉप सिम लगा दी है। अब यहाँ पर दूसरे वाले पार्ट में जोड़ रही हूँ और इसके बाद इसमें भी इस तरीके से हम टॉप सिम लगा देंगे। तो देखिए ये ना ऑटोमेटिक मशीन है, मशीन है, यहाँ इसमें ना एक बूट दिया हुआ है जिससे हम इजीली जिप लगा सकते हैं। ठीक है, अब यहाँ पर देखिए जो आगे वाला पार्ट है ना उसमें मैंने जिप लगा दी है और ऊपर से भी मैंने इसको फोल्ड कर दिया है। अब यहाँ पर देखिए आगे वाला पार्ट लिया है मैंने और यहाँ पर दस इंच पे मैंने निशान लगाया है और फिर जिप से यहाँ पर मैं तीन इंच पे निशान लगा दूंगी। तो यहाँ पर हम एक छोटा सा विंडो टाइप बना रहे हैं जिससे कि हमें दिख जाए कि हमने इसमें कौन से कलर का कोट रखा है। अब इसकी लंबाई मैंने ले ली है चार इंच और इसकी चौड़ाई मैं लूँगी पाँच इंच। तो चार बाय पाँच का यहाँ पर एक बॉक्स बना लूँगी मैं इस तरीके से। देखिए एक रेक्टेंगल बन जाएगा यहाँ पर। अच्छे से मैंने चौक से निशान लगा लिया। ये देखिए ये एक रेक्टेंगल बन के रेडी हो गया है। अब यहाँ पर दोनों कोनों को मिलाते हुए एक क्रॉस का निशान लगा लेंगे। अब इसमें मैंने छोटा सा कट दिया है और जो मैंने क्रॉस का निशान लगाया था ना, इसी के ऊपर मैं इस तरीके से देखिए यहाँ पर कट लगा दूंगी। तो इससे हमारा जो ये विंडो है अच्छे से ओपन हो जाएगा। तो देखिए इसको मैं कट करूंगी और जो ये पार्ट कट गए हैं ना, इनको मैं अंदर को बिल्कुल अच्छे से सीधे करके अंदर को मोड़ दूंगी इस तरीके से। तो ये देखिए इस तरीके से अब हमें मोड़ के इसमें चारों तरफ सिलाई लगा देनी है। ठीक है, ये देखिए मैंने सिलाई लगा दी है। हमारे घर में देखिए जब भी हम कोई बेडशीट लेके आते हैं या फिर राशन वगैरह आता है ना, तो उसके साथ इस तरह की बहुत मजबूत पॉलीथीन आती है। तो इसमें आई हुई थी दाल, तो दाल वाले जो पैकेट होते हैं काफ़ी मजबूत होते हैं, तो मैंने ये ले ली है और इससे थोड़ी सी एक्स्ट्रा मैंने ये कट की है और इस तरीके से ना पिन लगा दूंगी और चारों तरफ से हमें इसमें सिलाई कर देनी है। तो इससे अच्छे से विजिबल रहेगा कि हमने किस कलर का इसमें कोट डाला है, ब्लेज़र या जो भी हम रखेंगे ना वो अच्छे से विजिबल होगा। और आगे अगर ये पॉलीथीन अगर फटती भी है ना, तो हम इस तरीके से जिस तरह से अभी लगा रहे हैं ना, ऐसे हम इसे दोबारा भी लगा सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने चारों तरफ सिलाई कर दी है और जितनी भी एक्स्ट्रा यहाँ पर बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा पन्नी हो रही थी वो मैंने कट कर दी है। अब इसे सीधा करके यहाँ पर बिल्कुल कॉर्नर में अच्छे से यहाँ पर मैं सिलाई लगा दूंगी जिससे कि इसमें फिनिशिंग आ जाए।
तो देखिए अब यहाँ पर वो काम हो गया है। अब यहाँ पर बनानी है, पट्टी बनानी है मुझे। तो 14 इंच मैंने लंबाई ली है और 4 इंच मैंने यहाँ पर चौड़ाई ली है। तो इस नाप से इसको कट कर लूँगी और फिर इसको डबल करके इसे भी कट कर दूँगी। तो यहाँ पे 14 बाय दो की यहाँ पर दो स्ट्रिप बन के रेडी हो जाएंगी। बस सिंपली हमें इसे देखिए दोनों साइड से इस तरीके से मोड़ना है, फिर एक फाइनल मोड़ के इस पे एक सिलाई लगा देनी है। ठीक है, तो ये स्ट्रिप बन के तैयार हो जाएगी। अब हमें ये स्ट्रिप लगानी कैसे है, तो देखिए ये मैंने लिया है पीछे वाला एरिया जो कि जिसमें जिप नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पर मैंने इसका पहले मिड पॉइंट ले लिया है और इसको फिर सीधा करके इस तरीके से देखिए, और ये स्ट्रिप ना हमें इस तरह यहाँ पर सीधी साइड में लगानी है। तो यहाँ पर देखिए मैंने 4 इंच नीचे, ऊपर से 4 इंच नीचे यहाँ पर निशान लगाया है और जो मिड पॉइंट है ना 2 इंच राइट में और 2 इंच लेफ्ट में मैं निशान लगा दूंगी, 2 और इस तरीके से ही देखिए। तो जो हमने निशान लगाए हैं ना इसी पे थोड़ा सा फोल्ड करके यहाँ पे हमें स्ट्रिप को अटैच कर देना है। ये देखिए इस तरीके से। ठीक है, सेम ऐसा ही जो नीचे वाला पार्ट है ना उस पे भी करेंगे हम। और निशान देखिए पहले ना थोड़ा डार्क कर लीजिए, उसके बाद ये वाला एरिया इसके ऊपर रख दीजिए और थोड़ा सा टैप टैप करेंगे ना तो अच्छे से जो प्रिंट है वो इस कपड़े में भी आ जाएगा, तो दोबारा नाप लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये देखिए, तो देखिए नीचे वाला निशान ऊपर आ गया है और सेम यहाँ पे भी हमें इस तरीके से स्ट्रिप को अटैच कर देना है, थोड़ा सा फोल्ड करना है और इस तरीके से। ठीक है, दोनों साइडों में ये स्ट्रिप लगा दी है मैंने इस तरीके से। अब हमें क्या करना है, जो आगे वाला पार्ट है ना अब हम इसमें जोड़ेंगे ऐसे, ये देखिए। तो जितने भी छोटे-मोटे धागे हों उसे कट करते हुए जाएं। और देखिए जब हम इसमें टांगते हैं तो यहाँ पे हैंगर के लिए ना थोड़ा सा स्पेस होता है, तो यहाँ पे जो पीछे वाला एरिया है ना, जो पूरा साबुत वाला पीस है, उसको थोड़ा सा इस तरीके से ढीला छोड़ना है और यहाँ पर मैं पिन से अटैच कर दूंगी कि इतना यहाँ पर गैप छोड़ना ही है और बाकी जो है साइड्स में यहाँ पर मैं सिलाई लगा दूंगी इस तरीके से। ठीक है, दोनों साइड में सिलाई लगाने के बाद अब जो बाकी दोनों साइड्स हो गए, नीचे वाला एरिया हो गया है ना, इस साइड का, इस साइड का और नीचे का, अब यहाँ पर पूरे में हमें सिलाई लगा के इसे बंद कर देना है। बस जो हमने ऊपर थोड़ा सा एरिया जो हैंगर के लिए रखा है ना, उस बात का ध्यान रखिएगा, वो स्पेस हमें छोड़ना है, वहाँ पर हमें सिलाई नहीं करनी है। तो इस तरीके से देखिए बाकी मैं इसको पूरा तीनों तरफ से सिलाई करके बंद कर दूंगी।
तो ये देखिए यहाँ पर मैं इसे कर रही हूँ सीधा और इस तरीके से हमारा ये जो coat ka cover है बन के रेडी हो गया है। बस हमें इसमें एक काम और करना है बस। तो ये देखिए वो भी काम बताती हूँ कौन सा काम करना है। तो देखिए कितना बढ़िया यहाँ पर थोड़ा सा टाइम लगा के है ना, एक बढ़िया सा कवर, महंगा सा कवर घर में बन के रेडी हो गया है। अब देखिए कई बार क्या होता है, हम लोग इसे स्ट्रेट हैंग कर देते हैं, है ना। तो कई बार ऐसा होता है कि इतनी अलमीरा में जगह नहीं होती है, हमें इसे फोल्ड करके हैंग करना हो या फोल्ड करके रखना हो सूटकेस वगैरह में जब हम लेके जाते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने वेलक्रो ले ली है और एक लगा दूंगी मैं यहाँ पर ऊपर और एक बिल्कुल यहाँ पे जो हमने पट्टियाँ लगाई थी ना चेन के ऊपर, उस पट्टी के ऊपर यहाँ पर हमें दोनों में सिलाई लगा के अटैच कर देना है। तो वेलक्रो आप ले सकते हो, डेढ़ इंच की है ये, डेढ़ इंच का पीस मैंने लिया है और अच्छे से यहाँ पर चारों तरफ पक्के से वेलक्रो लगा लेना है। तो बस जी यहाँ पर जो हमारा coat ka cover है बन के तैयार हो गया है। तो ये देखिए यहाँ पर मैं एक कोट रख के आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए जो हमने खुला छोड़ा था ना स्पेस, यहाँ से हमें हैंगर को इंसर्ट करना है और पूरे कोट को हमने इस तरीके से रख लेना है अंदर। ये देखिए और ये मैंने जिप बंद कर दी है और ये देखिए बहुत ही बढ़िया यहाँ पर फ्री में थोड़ा सा टाइम लगाकर अपना और एक रिजेक्ट पर्दा था उससे इतना बढ़िया coat ka cover बनके रेडी हो गया है। तो आप चाहें तो ऐसे कितने ही बना सकते हैं और आप चाहें तो देखिए ये बना के ना आप बेच भी सकते हैं। जैसे आपके पर्दे हो रहे रिजेक्ट या फिर चादर हो रही है, है ना, तो इस तरीके से बना बना के आप पैसे भी कमा सकते हैं। तो काफ़ी महंगा कवर आराम से इजीली हमारा घर में बन के रेडी हो गया है। और जो वहाँ पे हमने पॉलीथीन लगाई है उससे देखिए विजिबल है कि हमने इसके अंदर क्या रखा है। तो देखिए इस तरीके से हम इसमें फोल्ड कर सकते हैं। देखिए कभी जैसे अलमीरा में जगह ना हो तो उसे हैंग कर सकते हैं, सूटकेस में कहीं लेके जा रहे हैं ट्रैवल में तो आप इसे इस तरीके से फोल्ड कर सकते हैं। तो है ना बढ़िया आइडिया, घर में ही बहुत ही महंगा सा coat ka cover बन के रेडी हो गया है। तो कैसा लगा ये आइडिया प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।